हमें सहीद हुई, हमारा देश आजाद हुआ, बाबा साथ भीमरा अमेटकर जी ने हमें एक समिधान बना के दिये और उस समिधान में गरीब पिछना दली तैसे लोग सर उठा के जी रहे थे और हमारा देश आगे निकल रहा था, लेकिन 2014 में हिटलर के तरह एक हमारे देश में नेता आये और उन्होंने जूट बोलने का अपना सारा हुआ, जूट बोलने का अपना सारा सीमा को उन्होंने पार कर दिया उन्होंने देश के युवा से कहा कि देश के युवा आप हमको देश के बगान मंतिर बनाईए और आप देश के सभी युवा को हर साल युवा को नोकरी दो कोरोर देंगे आपको लगा कि सही में बेरोजगारी है, देश को युवा को नोकरी देना चाते हैं और आप उकर जासा पर आ गए उन्होंने कहा कि आपके अच्छे दिन लाएंगे, उन्होंने कहा कि किसान का आईद दचुनि करेंगे उन्होंने कहा कि विदेश में काला धन है उसको लाएंगे और सब के खाता में पंदर पंदर लाक रुपया दे देंगे जिसले साथियों आप और हम उनके बातों में फस गए और उनके फसमें के बाद आज देखिए आज हमारा देश का युबा जो है बेरोजगार है रोट पे घुम रहा है आज उनका कोई बेवस्ता देखने वाला नहीं है उसके बाद देश से कितना पैसा काला धन बंके भी देश में चला गया है हमारा किसान परिशान है देश के युबा परिशान है यह आपके हंक अधिक पाटी 16,000 क्रोड प्या चंदा लिया बड़े बड़े उद्योगपती से चंदा लिया उनको कहा कि आप हमें चंदा दो और हम आपको धंदा देते हैं उसे दूस तरीके से पाइसा लिया देश में ED CBI का नोटिस भेज कर बड़े बड़े कंपनी उद्योगपती से कैसे चंद लिया गया जिसने साथियो यह आपका सरकार नहीं है यह आपके लिए लगाए नहीं लर रहा यह बड़े बड़े लोगों के लिए कांप कर रहा है साथियो इसके लिए जरूरी है इसको बदलने का साथियो इसलिए आप देखिए ना हमें हमने बिहार में बहुत मेहनत किया चार बिधायक बनाया, हमारे बिधायक को खरीद लिया, हमको सरकार से बाहर कर दिया, जो सरकार हमने बनाया था, अगर हम 2020 में नितीज जी को समर्था नहीं देते, तो बिहार में मुक्त बंतरी नितीज को नहीं बनते, ये हमारी ताकत था, लेकिन उन्होंने हमें सरकार से बा अगर्झै वीर्जॉजन पर दwir मुंद्धि हो अफिर सबर चांगी और आप बताएए वो योजनाः ऐसा है कि 18 साल में अभेदन कीजिये और 22 साल में रिटार्मेंट हो जाएए यानि कि हमारे देश का यूवा बाइस साल में रिटेर हो जाए लेकिन मोदी जी 75 साल के बाद भी देश को चलाएंगे जिस समय में हरे रामा हरे कृष्णा का जापचार करना चाहिए ऐसे समय में लगेश चलाएंगे तिसलिए साथियो यह आपका नहीं है तिसलिए हम लोगों ने निर्ने लिया है हमारे सरक दिल्दी में बनेगा और बिहार तेज़स्वी जी के नित्रुट में दिहार मंगला सरकार बनाएंगे साथियो आपने देखा निटीष कुमार जी हमारे घठवंतर में तेजस्वी जी के साथ आए तो कैसा परिवर्तन हुआ पांच लागवी वागों सरकारी नोक्री मिला स समाजिक नया के लिए मजगुलती के लिए चाती अधारित गन्ना हुआ जिसमें तमाम हमारे स्टी ओभी सी अति पिछला भाई कारक्षन का दाइरा बराया गया इसलिए साथियों आने वरा समय में बरी लड़ाई है एक एक कर्च करता एक एक युबा अपने आने वरा फीरी क में बच्चे का भविस के लिए संखार्ज कीजिए और ये सरकार को बदलने का काम कीजिए सारी सरकार को बदलने का काम कीजिए इसलिए तमाम हमारे गटवंदन के सभी नेतागन को बहुत बहुत धन्यवाद क्योंकि यहां से पांच कार्षकरम आउर है तिसके लिए बहु को बोता हूं बहुत बहुत धन्यवाद है अलसंक्या की और से माला से सम्मानित किया जा रहा है माला से मुख्या जी कहा है और माला लावा दूपना जल्दी जल्दी बहुत धन्यवाद है और से मढ जी जल्दी कहा है अज कग्मान जल्दी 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 जा रहा है हुआ हुए कि अधिया ऑधिया हुआ है ऐमाला हगाई है पर्दी बच्केनेता देश के भविष यूवा के जान मान नियत जस्वी परसाद यादवची से खुजारिस करते हैं और जो है किया के जंचा को सब्वोधित करें जस्वी लाब अलो मांच पर उपस्तेत मारे बड़े भाई वी आईपी पार्टी के संरक्षाग मुकेश अहनी सहाभी मांच पर उपस्तेत महागेडबंदन के सभी नेता गन, पददिकारी गन, कारिकर्ता गन मांच पर उपस्तेत लोगसभा, गया लोगसभा सरसदिय छेत्र से महागडबंदन राष्ट्री जन्तादल के तरफ से उम्भीद्वार बनाए गये जिनको लालू जी ने लाल्टेन थमाया है पूर्वक्रिशी मंत्री बिहार सरकार और हमारे बड़े भाई सरफ जी पास्वान जी मांच पर सभी हमारे कॉंग्रेस पार्टी के वी आईपी पार्टी के लेफ्ट पार्टी के आजेडी के सभी साथी गन वर्जीर गन्ज की महान जन्ता और खास तोर पर यहां बड़ी संख्या में हमको घुजूर गवी बाबा नजर आ रहे हैं उनका यही से पैर शूकर के पड़ाम करते हैं और हमार नौजवान भाई के यही से गल्ले लगाने का काम करते हैं आप देखे आज बाबा साहब अंबेदकर जी का जैन्ती है जिनोंने सन्मिधान बनाया आज उनके जैन्ती पर उनके चर्दों पर शद्दा के सुबन अर्पित करता हूं साथी साथ चुनावी जन्त्सवा में यहां सब लोग यहां आए हुए इतने गर्मी में भी आप लोग यहां डटे वे हैं आपके होसले को हम सलाम करते हैं आप लोग हमारी बात को सुनने आए और हम लोग बताने आये हैं कि अगर आप लोग हम लोगों को जिताईएगा तो हम लोग आपके लिए क्या काम करेंगे आज भाजपा का घोशना पत्र भी जाली हुआ है लेकिन भाजपा के घोशना पत्र में नौकरी के बारे में नहीं है रोजगार के बारे में नहीं है गरीबी कैसे कम करेंगे उसके बारे में नहीं है बिहार के बारे में नहीं है हमको लगा मोधी जी बिहार के लिए कुछों देंगे लेकिन कुछों नहीं दिये आज घोष्णा पत्र जारी की लगा रे भाई बिहार को विशेश राज का दर्जा मिल जाएगा महेंगाई को कैसे खतम करेंगे लेकिन साथ फीसक्री हमारे नौजवान इस देश में रहते और उस देश में नौजवानों के लिए कुछ नहीं 28.0। हमारे इस देश पर किसान हैं अंग आता हैं पूरा देश का पेट पालते हैं उन किसान भाईयों के लिए भी मोधी जी ने कुछ नहीं किया तो हम आप लोगों के बीचा हैं इसके बाद और भी जगा जाना है लेकिन हम आप सब लोगों के समाख सुभा अपनी बात को रखेंगे आप लोग जानते हैं कि हम इसी जगे हम लोग आये थे 2020 में हम लोग ने वादा किया था कि अगर तेजश्वी को मुख्यमंत्री बनाओगे तो दस लाख लोगों को सरकारी नौपी बिहार में देगा चाचा जी जब बीजेपी से पल्टे तो इधर आगे होग दुबाणा कि इधर रहे तो माभी मांगे अबनोग भी फिर से मुख्यमंत्री बनादी भादक़स को बोगा ना था मुख्यमंत्री बने हम और मातर 17 माइने में आपका भाई ने आख लाख सरकारी नौपीर देने का कि गया जो देश में अब तक नहीं हुआ था इतनी बड़ी संख्या में एक राज में तीन महिने के अंदर फॉम भड़ा गया और तीन महिने के अंदर नियुक्ति पत्र भी मिल गया लेकिन मोदी जी से पूछोगे कि कितना दिये तो चुपी साथ लखते हैं तो कि देवे नहीं कि इसलिए मेरा मानना है कि हमारा अस्री दुश्मन बेडोजगारी है गरीबी है महेंगाई है हम सब लोगों को रोजगार देना होगा हम सब लोगों को किसानों को भला करना होगा आई दुगुना करना पड़ेगा कटनी चल रहा है फसल कट रहा है उस फसल का उचित दाम देना होगा हम सब लोगों को विहार को आगे ले जाने का काम करना है महिंघाई को खतम करना है इसलिए आप सब लोगों को पता है कि हमारे चाचा 20 में बोलते थे जब हम बोलते थे 10 लाग देंगे तो बोलते थे कहां से लाएगा कहां से देगा जोजगार क liaison कुहां से देगा आपने बाप के पास से 50 लागे बितन बाटेगा लेकिन हम ने 17 महिने में किया जीवी का दीदी आंगन बारी ममता आसा तानमी मरकाज भिकाश मीत टोला सेवक सबके मान देव को हम लोगों ने बढ़ाने का काम किया लेकिन इतने में हम लोग जाती अधारित गन्ना कर रहा हैं हम लोग ने आरक्षन की सीमा को बढ़ाया आई टी पॉलिसी बनाया तूरिजम पॉलिसी बनाया हम लोगों ने स्पोर्च नीती लाई यानि जो खेलेगा उसको भी हम लोगों ने सरकारी नौकरी दिया और जो देश के लिए मेडल लाएगा उडियेस्टी भी बन सकता है उस नीती देता है तब जो परालि का उसको भी हमने नौकरी दिया अज जो बिहार का देश का नाम लाया मेडल लाया खेले खुदने में उसको भी हम लोगों ने नौकरी देने का काल कि आज आप लोगों के भीच आए परिवत्तन पत्र लेकर के आएं तेजश्वी जो कहता है वो करके दिखाता है मोदी जी भले नौकरी ना दे लेकिन आप लोग अगर इंडिया अलायंस को जिताईएगा हमारे महागरबंदन को जिताईएगा भारत में हमारी सरकार बनेगी तो पूरे देश में 15 अगस जो आने वाला है 15 अगस को क्या हुआ था हम लोगों को आजादी मिले थी तो आने वाला 15 अगस से बेरोज़गारी से आजादी दिलाएंगे और एक करोर लोगों को तेज़ भर में मात्री देने का काम करेंगे एक करोर कितना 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 जब 50 सियम रहते हुए सत्रे महिने में खली एक राज में अगर हम पांच लाग डौकरी दे दिये तो पुड़े देश भर में हमारा गड़बंदन जब सरकार बढ़ेगा तो एक करोर लोगों को सरकारी नौकरी मिलेगी और सुनों अगर चाचा नहीं पढ़ते होते तो अब तक 10 लाग हम पूरा कर दिये होते अब पलड़े तो पलड़े जहां रहे स्वस्त रहे सुखी रहे बुजुर्ग है अभिवारा के और यहीं नहीं आने वाला रक्षा बंदन में हम लोगों ने बोला है प्रण्डिया है कि घरी परिवार की हमारी बेंड को बेटियों को जो घरी परिवार है हर साल एक लाग रुपिया उठ बेहनों को हम लोग देने का काम करेंगे गैस सिलिंडर पांचो रुपिया हम लोग कर देंगे पांचो कर देंगे बिजली कितना महंगा है है कि नहीं हमारी सरकार बनेगी गडबंदर की सरकार बनेगी इंडिया लाइंस की सरकार बनेगी तो दो सो यूनिट फ्री में बिजली हम लोग देने का का काम करेंगे बिहार में पाथ जगा नया एर्पोर्ट बनाएंगे किसान भाईयों का दस फसल का MSP लागू करवाएंगे और यही नहीं आप देखिएगा कि पूरा बिहार को एक लाग साथ हजार करोर का पैकेज हम लोग देने का काम करेंगे चानिस लोग समस्फेट्र है यानि एक लोग समस्फेट्र मेंлена हरन्लों, रूपया हम लोग देनगी इस छेट्र के विकाश़ के लिए साड़ा काम हम लोग कर रहे अग्रीमीर योजना जो लाया गया है उसको हम लोग समात्त करेंगे जैसे पहले बाहली होती थी, वैसे ही बाहली अनवर शुरू करेंगे क्या है अगडी वीडियो जरा, सुनो भाई, सुनो अगडी वीडियो जरा में क्या है? चारे साल, चार साल बल रहता देगा ना उसमें पेंसल मिलेगा हमारे जवानों को ना कैंटीन की शुवदा मिलेगी ना सहीद का दर्जा मिलेगा बागर हम लगों का सरकार बनेगा सुनो सुनो जितने सहीद का दर्जा पहरा मिलिटरी फोर्स आप देखिएगा जितने हमाले अर्द सैनिक बलते उनको सहीद का दर्जा नहीं मिलता है इंडिया की सरकार बनेगी तो जितने सी आई एसेफ वाले सी अपिये वाले आई टीपी वाले जितना परवामिलिटरी फोर्स है उन सभी लोगों को शहीद का दर्जा भी हम लोग दिलाने का काम करें इसलिए हम लोग जो काम करने जा रहे हैं वह आप लोग जान रहे हैं लेकिन यहां से आप लोगों को सरफ जी जी को जिताना पड़ेगा इस बूद गया जाके देखिए इस बूद गया के विदायक भी है वहां एक ऐसा गाव नहीं जाए नोने रोड पूलिया ना बनाने का काल किया है आपको ऐसे ही इमंदार नोजवान आ चुप चाप चुप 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 तो आप सब लोगों को हम तहें दिल से बदाई देते हैं धन्यवाद देते हैं और याद रखिएगा आने वाला 15 अगस को पेरोजगारी से आजादी एक करोर लोगों को हम लोग नौकरी देने का काम करेंगे तो इसमें आप सब लोगों का अगर आर्शिवाद हो तो बताईए विजय कमाला पहरा दे जोना हाथ उठा करके बताईए चलिए आप सब लोगों का बहुत धन्यवाद जय हिम जय पिहाद आप य कि जय खादी आप सब लोगों को कि अ जिचाए जिलना हाथ जले खादी आप लोगों कि प्रोगों कि लोगों कि अोड़ा खादी बहुत बहुत अदनाबाद सभाकी करवाद इसकाज करवोपर्शित हमारे लोग पिरिये परत्यासी भाई कुमार सर्जित पासमान जी बीनोद कुमार जी पुर्भिधायक जी बीएपी पार्टी के परदेश अध्याइप भाई बाल गोविन बिद जी दिनेज यादव जी न संकर बीद जी धिरेंद्र मला जी गोपाल मिसाज जी मुरोज भाई जी रेती रमन जी बबलोज जी और तवाम इंडिया नच्वंदन के सभी नेतागर और परे संसाय में खूप में खरे हमारे व्युवास आती सम्मानित गार जान माता बहें सभी को सब्रम बुल्ला मुच सभी के और से नमस्कास पर्णाव साथियों साथियों यह चुनावी सभा है लेकिन आज हम लोग मांते हैं कि हम लोग देश की अजादी की लड़ाई लड़ रहे हैं साथियों ऐसे तो हमारे पुर्वद में देश के अजादी दिलाने के लिए लड़ाई लड़े और हच्चारों के संख्या में सहीद हुए हमारा देश अजाद हुआ बाबा साथ भीमरा अमेटकर जी ने हमें एक समिधान बना के दिये और उस समिधान में गरीब पिच्छा दलीत ऐसे लोग सर उठा के जी रहे थे और हमारा देश आगे निकल रहा था लेकिन 2014 में हिटलर के तरह एक हमारे देश में नेता आएं और उन्होंने छूट बोलने का अपना सारा सीमा को उन्होंने पार कर दिया उन्होंने देश के युगा से कहा कि देश के युवा आप अपको देश के परदान मंतिर बनाईए और आई देश के सभी युवा को हर साल युवा को नोक्री दो कोरोर देंगे आपको लगा कि सही में बेरोज़गारी है देश को युबा को नोकरी देना चाते हैं और आप उनके जासा में आ गए उन्होंने कहा कि आपकी अच्छे दिन लाएंगे उन्होंने कहा कि किसान का आई दुपनी करेंगे उन्होंने कहा कि विदेश में काला धन है उसको लाएंगे और सब के खाता में 15-15 लाक रुपया दे देंगे जिसले साथियों आप और हम उनके बातों में फस गए और उनके फसमें के बाद आज देखिए आज हमारा देश का युबा जो है बेरोजगार है रोट पे घुम रहा है आज उनका कोई वेवस्ता देखने वाला नहीं है उसके बाद देश से कितना पैसा काला धन बंके भी देश में चला गया है अमारा किसान परिशान है देश के युबाँ परिशान है ये आपके हख पार्टी 16,000 क्रोड प्या चंदा लिया बड़े बड़े उद्योगपती से चंदा लिया उनको कहा कि आप हमें चंदा दो और हम आपको धंदा देते हैं उसे दूस तरीके से पाइसा लिया तेज में ED CBI का नोटिस भेज कर बड़े बड़े कंपनी उद्योगपती से कैसे चं लिए लिए आप साथियो नितीजी को समर्थार नहीं देते तो बिहार में मुक्वंत्री नितीज को नहीं बंते यह हमारी ताकत था लेकिन उन्होंने हमें सरकार से बहार करके हमारे बड़े लिया इसमें शाथियों अभलोग लड़ाइं लगने करें आये लालुक परसाद यादती के भी चारतारा पर आये हैं उनके लिए्व अगरिकार के लिए रहे लड़ आज बताईए एक योजना है देश के युगा के लिए अगनि वीड योजना जो हमारे देश के युगा हस्ते लेकिन मोदी जी ने क्या किया अगने वीरियोजना सिर्फ चार साल के लिए आज बताईए पच्छार साल के मोदी जी होगे और फिर भी कह रहे हैं कि आपको एक वार मोका दीजिए अपिर जब देश चलाएंगे और आप बताईए वह योजना ऐसा है कि 18 साल में अभेदन रिटारिमेंट हो जाएंगे याने कि हमारे देश का यूबा फाور सालमे रिटार्र हो जाएं लेकिन मोदी जी तेजसी जी के साथ आए तो कैसा परिवर्तन हुआ पांच लाग युबा को सरकारी नोक्री मिला समाजी के लिए मजगुलती के लिए जाती आधारित गन्ना हुआ जिसमें तमाम हमारे स्टी ओबी सी अति पिछला भाई कारक्षार का दारा बराया गया इसलिए साथियों आने वरा समय में बरी लड़ाई है एक एक युबा अपने आने वरा फीरी के लिए अपने भच्चे का भविस के लिए संघार्ज केजिए और ये सरकार को बदलने का का किजी जिसलिए अपने गडविनिस गंवर्टे नहीं को बहुत बहुत धन्यवाद क्योंकि जहना से सभीं को देता होंने बहुत धन्यवाद भन हां जा ses क्या कि और से माला से सम्मानित किया जा रहा है माला से मुख्या ये कहा है अर्माला ला ला लो तु अपना यार जल्दी जल्दी पर्ती बच्के रता तेश के भमिष यूवा के जान, माननियत जस्मी पर साथ यादवची से खुजारिष करते हैं, और जो है किया के जंचा को संबोधित करें. जस्मी लावी. अलो. मांचपर उपस्तेत, हमारे बड़े भाई, वी आईपी पार्टी के संरक्षाग्ड, मतेश अहनी सहाभी, मांचपर उपस्तेत, महागरबंदन के सभी नेता गन, पददिकारी गन, कारिकर्टा गन, मांचपर उपस्तेत, लोगसभा, गया लोगसभा, सरसदिय छेत्र से, महागरबंदन राष्ट्री जंतादल के तरफ से, उन भी द्वार बनाए, गये, जिनको लालू जी ने लाल्टेन थमाया है, पूर्वकरिशी मंत्री, बिहार सरकार, और हमारे बड़े भाई, सरफजीत पास्वान जी, मांचपर, सभी हमारे कॉंग्रेस पार्टी के, वी आईपी पार्टी के, लेफ्ट पार्टी के, आजेडी के, सभी साथी गन, वर्जीर गन्ज की महान जनता, और खास तोर पर यहां बड़ी संख्या में हमको भुजूर गविवावा, नजर आ रहे हैं, उनका यही से पैर्ट शूकर के परणाम करते हैं, और हमार नौजवान भाई के यही से गले लगाने का काम करते हैं, आप देखे, आज बाबा साहब अम्बेदकर जी का जैनती है, जिनोंने सन्मिधान बनाया, आज उनके जन्ती पर, उनके चर्दों पर शद्दा के शुबन अर्पित करता हूँ, साथी साथ, चुनावी जन्त सवा में यहां सब लोग यहां आए हुए, इतने गर्मी में भी, आप लोग यहां डटे हुए हैं, आपके हौसले को हम सलाम करते हैं, आप लोग हमारी बात को सुनने आए, और हम लोग बताने आए हैं, कि अगर आप लोग हम लोगों को जिताईएगा, तो हम लोग आपके में क्या काम करेंगे, आज भाजपा का घोशना पत्र भी जारी हुआ है, लेकिन भाजपा के घोशना पत्र में, नौकरी के बारे में नहीं है, रोजगार के बारे में नहीं है, गरीबी कैसे काम करेंगे उसके बारे में नहीं है, बिहार के बारे में नहीं है हमको लगा मोदी जी बिहार के लिए कुछो देएँ लिकिन कुछो नहीं दिये आज घोशना पत्र जारी की लगा रहे भाई बिहार को विशेष राज का दर्जा मिल जाएगा महेंघाई को कैसे खतम करेंगे लेकिन साथ फीसदी हमारे नौजवान इस देश में रहते हैं पर उस देश में नौजवानों के लिए कुछ नहीं असी फीसदी हमारे इस देश पे किसान हैं अंग दाता हैं पूरा देश का पेट पालते हैं उन किसान भाईयों के लिए भी मोदी जी ने कुछ नहीं किया तो हम आप लोगों के बीचा है इसके बाद और भी जगा जाना है लेकिन हम आप सब लोगों के समाशुब़ अपनी बात को रखेंगे आप लोग जानते हैं कि हम इसी जगे हम लोग आये थे 2020 में हम लोग ने वादा किया था कि अगर तेजश्वी को मुख्यमंत्री बनाओगे तो दस लाख लोगों को सरकारी नौकरी बिहार में देगे चाचा जी जब बीजेपी से पल्टे तो इधर आगे दूबाना तो इधर आये तो माफी मांले तो हम लोग भी फिर से मुख्यमंत्री बना दिये भाझ्पदों को भगाना था मुख्यमंत्री बने हम उप मुख्यमंत्री बने 17 महिने हमको काम करने का मौका मिला, कितना? मात्र 17 महिने और 17 महिने में आपका भाई ने 5 लाग सरकारी नौकरी देने का काम किया जो देश में अब तक नहीं हुआ था इतनी बड़ी संख्या में एक राज में 3 महिने के अंदर फॉम भढ़ा गया और तीन में ने के अंदर नुक्ति पत्र भी मिल गिया लेकिन मोदी जी से पूछोगे कि कितना दिये तो चुपी साथ लेते हैं तो कि देवे ने की इसलिए मेरा मानना है कि हमारा असली दुश्मन बेडोजगारी है गरीबी है महंगाई है हम सब लोगों को रोजगार देना होगा हम सब लोगों को किसानों को भला करना होगा आई दुगुना करना पड़ेगा कटनी चल रहा है फसल कट रहा है उस फसल का उचित दाम देना होगा हम सब लोगों को विहार को आगे ले जाने का काम करना है महंगाई को खतम करना है इसलिए आप सब लोगों को पता है कि हमारे चाचा बीश में बोलते थे जब हम बोलते थे दस लाग देंगे तो बोलते थे कहां से लाएगा कहां से देगा गोजगार कोहां से देगा अपने बाप के पास से पषिशा लाके बितन बाटेगा लेकिन हमने सत्रा महिने में किया जीवी का दीदी आंगन बारी ममता आसा तानमी मरकाज भिकाश मीत टोला सेवक सब के मान देव को हम लोगों ने बढ़ाने का काम किया लेकिन इतने में हम लोगों जातिया धारीद गंडा कर रहा है हम लोगों ने आरक्षन की सीमा को बढ़ाया आईटी पॉलिसी बनाया टूरिजम पॉलिसी बनाया हम लोगों ने स्पोर्च नीती लाई यानि जो खेलेगा उसको भी हम लोगों ने सरकारी नौकरी दिया और जो देश के लिए मेडल लाएगा उसको भी हम लोगों ने नौकरी देने का काम की आज आप लोगों के बीच आए परिवत्तन पत्रे ले करके आए तेज़श्वी जो कहता है वो करके दिखाता है मोदी जी भले नौकरी ना दे लेकिन आप लोग अगर इंडिया अलाइंस को जिताईएगा हमारे महागरबंदन को जिताईएगा भारत में हमारी सरकार बनेगी तो पूरे देश में 15 अगस जो आने वाला है 15 अगस को क्या हुआ था हम लोगों को आजादी मिले थी तो आने वाला 15 अगस से बेडोजगारी से आजादी दिलाएंगे और एक करोर लोगों को देश बर में नौक्री देने का काम करेंगे एक करोर कितना? कितना? ज़र से बोले कितना? जब 50 सियम रहते हुए सत्रे महिने में खली एक राज में अगर हम 5 लाख डौक्री दे दिये तो पुड़े देश बर में हमारा गड़बंदन जब सरकार बढ़ेगा तो एक करोर लोगों को सकारी नौक्री मिलेगी और सुनो अगर चाचा नहीं पढ़ते होते तो अब तक 10 लाख हम पूरा कर दिये होते अब पलड़गे तो पलड़गे हुए जहां रहे स्वस्त रहे सुखी रहे बुजुर्गे अभिवाराखे और यहीं लए आने वाला रक्षा बंदन में हम लोगों ने बोला है प्रण्डिया है कि गरीपडिवार की हमारी बेहन को बेटियों को जो गरीपडिवार है हर साल 1,000,000 रुपया उठ बेनों को हम लोग देने का काम करेंगे गास सिरिंडर 500 रुपया हम लोग कर देंगे बिजली कितना महेंगा है हमारी सरकार बनेगी गड़बंदर की सरकार बनेगी इंडिया अलाइंस की सरकार बनेगी तो दो सो यूनिट फ्री में बिजली हम लोग देने का काम करेंगे बिहार में पाथ जगा नया एरपोर्ट बनाएंगे किसान भाईयों का दस फसल का MSP लागू करवाएंगे और यही नहीं आप देखिएगा कि पूरा बिहार को एक लाग साथ हजार करोर का पैकेज हम लोग देने का काम करेंगे चालिस लोग सबाद छेतर है यानि एक लोग सबाद छेतर में चार हजार करोर रुपया हम लोग देंगे इस छेतर के विकास के लिए सारा काम हमलोग कर रहे हैry अगनी-вин ही वीर योजना जो लाया गया है उसको हमलोग समात्त करेंगे जैसे पहले वाहली होती थी वेज़े ही वाहली हमलोग सुरू करेंगे क्या है अगनी- deception अगनी- वीर्योजना में क्या है 4 साल 4 साल बतब ह tiếpक ना उसमें पेंशन मिलेगा हमारे जवानों को ना कैंटीन की सुवधा मिलेगी ना शहीद का दर्जा मिलेगा बागर हम लगों का सरकार बनेगा सुनो सुनो जितने शहीद का दर्जा पैरा मिलिटरी फोर्स आप देखिए जितने हमाले अर्द सैनिक बलते उनको शहीद का दर्जा नहीं मिलता है इंडिया की सरकार बनेगी तो जितने सब्सक्राइब करें इसलिए हम लोग जो काम करने जा रहे हैं वह आप लोग जान रहे हैं लेकिं यहां से आप लोगों को सरफ जी जी को जिताना पड़ेगा इबोध गया जाके देखिए इबोध गया के बिदायक भी है वहाँ एक ऐसा गाव नहीं जाएं उन्होंने रोड अप पुलिया ना बनाने का काल किया है आपको ऐसे ही इमंदार नौजवान आदमी चाहिए जो काम कर सके तो उसलिए आप लोगों से अपील करते हैं कि इनको भारी बतों से आप लोग जिताने का काल किया है जिताना हो कि ने जिताना है चुप चाप चुप चाप चुप चाप चुप चाप चुप चाप तो आप सब लोगों को हमता है दिल से बदाई देते हैं धन्यवाद देते हैं और याद रखिएगा आने वाला 15 अगस को पेरोजगारी से आजादी एक करोर लोगों को हम करेंगे तो इसके आप सब लोगों का अगर आर्शिवाद हो तो बताएए विजय कमाला पहरा दें जोरा हाथ उठा करके बताएए चलिए आप सब में होता बहुत हमिनाद जय हिम जय पिहाद हम जरें नहों का प्रह छोरा है